असलावरेकूं क्लास्टेट, आज की विडियो नंबर 1.1 में हम पढ़ी गया एक्सराइस नंबर 2.6 एक्सराइस 2.6 को पढ़ने से पहले हम कुछ बाते क्लियर करें देले कुछ, याद निदेगा तभी मैंद में इस तरह का आपको कोई नंबर देते हैं इस तरह, तो आप इस पूरे नंबर को पढ़ने एक टरम, इस टरम में कुछ अलब अलब चीज़े हैं जिनके नाम आपको बढ़ा होने चाहिए तरह कि मैं जब समझा रहा हूँ तो आपको पता हो जिए किस के बार बार है, कैसे हैं हमेशा करम के अंदर कोई एक नंबर होगा है जो के इस वैलियेबल के, यानि इस अलफ़बेट के बाहर को बता है इस नंबर को हम कहते हैं पोविशन है जो को QAшil इसके बाभ जो वैलियेबल होगा है, यानि जो APCD to B R लेखा हो इसे हम क्याता है, बैलियेबल और बैलियेबल के उपर एक छोटा सा नंबर लिखा हो अगर नंबर नहीं लिखागा, तो इसका मत्तब बल लिखा पर, क्या बल लिखते नहीं उपर तो उस नंबर को हम कहता है पावर या इंडेक्स ठीके जिए इसके इलाबा कभी-कभी term ऐसी भी होती कि जिसमें variable नहीं होता जैसे सिंबल है मैंने 5 लिए तो ये भी एक term लेकिन फ़र्क ये कि कि इस बार इस term में इस सिर्फ coefficient ना variable है ना power अगर power है तो बार ने कि के बार लिखींगी ठीके? इसी त्राज़ में यू लिखो 5 की power 2 तो इस पे सिर्फ coefficient है और उसकी power 2 है ठीके बात आपको समझाने जाए अब इसके तुस्रूल्स है रूल्स रहें कि कभी भी दो टांब्स एक जैसे जैसे देखे एक टांब कोई 5 दूसरी टांब कोई 5 और इन दोनों की भी sin हो multiply तो इन दोनों की जो power जो भी वो add है अभी अगर power नेगी तो क्या है बन बन है तो इन दोनों power को add कर देखे 5 की power 2 इसको बापस देखे परस करें 5 की जैए कोई और number लिखाओ इधर भी P लिखाओ है इसकी power लिखी वी 3 इसकी power लिखी वी 2 तो रूल गया है अगर भी base same हो यह जो power जोगी यह add हो यहानी P की power 3 5 यह आपने basic नहीं पढ़ा 6 में पढ़ा स्थाविक में पढ़ा है तो यह कुछ भूब करा दूसरी बात यह आद रखी है कि अगर अगर अभी fractions में power लिखाओ 5 की power 3 नीचे लिखाओ अब आप चारे के सारण यह basis same है लेकि add, subtract नहीं कर पा रहा यह तो divide हो रहा आपने दूसरी multiply के लिए बता है तो आप इस तरह भी कर सकते यह 5 की power को नीचे लिखाओ आप इसे उपड़ दे आप उपड़ आप इसको लिखेंगे 5 की power 3 multiply by 5 की power यह नीचे 2 थी न यह उपर आके minus 2 यानि अगर कोई number नीचे से उपर आप तो उसकी power का sign opposite है अगर उसकी power नीचे plus 2 थी तो उपर आके minus 2 गजाए आथर उसकी power नीचे minus 2 थी तो उपर आके plus 2 गजाए sign opposite गजाए यह बात आप देगा अब आगे बाद परते question दिए आपके 2.6 में question 2.6 में पहला question आपको दिया है कि find a radicant and index कि बहुत सारे question लिखे दिए और कहते हैं बताएं इसमे से radicant calls simple सी पैचान है यह इसके square root के अंदर जो number वो radicant calls जो भी लिखा हो बहुत सारे number लिखे हो आपको पूरे number कितने बराबर के radicant लिखे हो अपको आपको आपको और square root के इलाबर जो inner number लिखा हो अचोटा साथ तो में लिखा हो है 4 लिखा है 5 लिखा है जो कहलाएगा index ठीके जी अब इसके इलाबर कुछ और question जैसे कुछ तो इस तरह की question बहुत कुछ तो इस तरह की question बहुत कुछ ऐसे question है जिसमें को कहरें simplify करें simplify करें मतलब के solve करें solve करें solve करें जैसे part करें यह बहुत कुछ तरह की 625, radicant 4 तो मेटा देखे करना ही है यह जो 625 लिखा बहुत है इसकी आप यहाँ पे factorization के 625 तो आप 6 class भी शीट कराए जिसाब LCM भी कान ने कहते हैं कैसी करें में 5 P double से कर लेते हैं 5 1 5 1 इदर 5 2 जात है 2 इदर 5 5 5 2 जात है 2 इदर 5 5 5 5 जात है 5 1 जात कितने 5 मिडा 4 5 जात है 5 की power 4 और यह जो radicant 4 इसको हम ऐसे लिख देते है 1 upon 4 अगर यहां radicant 3 लिखाओगा तो हम लिखते 1 upon 3 अगर यहां कुछे ने लिखाओगा तो लिखते है 1 upon 2 तो 5 की power 1 बची वो लिखते है ने लिखी तो खाली 5 अंसा लिखाओगा इस तरह आपने simplified है एक और कुशन लेख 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 इसमें लेकर उनने का है q में index n q में index n अगर root के साथ fold लिखा तो 1 upon 4 n लिखा है q की power 1 upon n और नीचे q की power 1 upon n क्योंकि यह n दिया अब हमें पता है इसमें की base saved तो पावर add subtract हो सकती है लेकिन यह तो नीचे है तो उसको उपढ लेया q की power 1 upon n को अब ऐसे लिखी के यह उपर आके बैटिंग लाओगा लेकिन इसकी sign उपूद रिया हो यहां पर यह plus 1 upon n को उपर आके minus 1 upon n हो जाए अब इस दोनों की base same होए तो हम क्या करें के q की power 1 upon n minus 1 upon n अब इसको और source किया जाता है अब इसको source करने का एक तरीका होगा तरीका क्या होगा है कि जो नीचे बादे दो नंगर करें n को ये बादे से करें n को ये बादे से cross करें तो लिखेंगे q mn m-n ये आपका है करें एक और motion में आपको तरहादे जाए जो आपकी रूप में दिया वहाँ देखेंगे ये सबसे लंबा ये सबसे बड़ा motion मुझे दिख रहा है दिखेंगे आपको बड़ा इसमें करना क्या है ये question दिया वहाँ जिसमें करना क्या है ये question दिया वहाँ जिसमें आपका रड़ेकेंट 3 लिका हूँ इसका मंदब ये 1 upon 3 बढ़ जाय है अंदर बादे जो number हम को इसी तरह सा prime factorization करेंगे तो जब आप 64 को factorize करेंगे ना इस तरह से तो आपके पास आएगा 4 की power 3 तो मैं 64 की जगा लिख रहा हूँ तो इसका मैं करके लिखाता हूँ तो आपके 2 ये ज़िए ये ज़िए 64 तो 4 1 दा 4 2 इदर 24 आता है 4 6 दा तो 4 4 दा 64 तो 4 की power 3 आया यानि 64 की जगा 4 की power 3 A की power 3 को ऐसी नहीं लिखे B की power 9 को ऐसी नहीं इसी तरह आप 2 1 6 को करेंगे तो 2 1 6 को जो बता है 6 के तेमन में भी आता है 6 3 दा 18 21 में 18 निकाला 3 दा 36 फिर 6 6 दा 36 फिर 6 बता 6 तो 6 की power 3 आया इसकी ज़िए 6 की power 3 दे C की power 6 D की power 18 3 मैंने आपको भी बता रहे है यहां जो 3 लिखाओगा वो 1 upon 3 बन जाए 2 लिखाओगा 1 upon 2 बन जाए यहां पूरे पर 1 upon 3 आया यह 1 upon 3 इसके साथ भी है इसके साथ भी है यह 3 सबसे divide हो रहा जैसे हमने नीचे किया 4 से फूर पर divide नहीं था यह 3 बन जाए 3 3 बन जाए 3 3 बन जाए 3 यही 3 इससे भी divide हो रहा तो 3 बन जाए 3 3 बन जाए 6 3 6 बन जाए 3 यहां रहाए का power को power से divide कर ले नमबर से नथ कर दियेगा नमबर वैसे ही रहेगा उसकी जो power लेगा उससे बैट कर रहा हो तो अब यहां power क्या बची 1 बची को रिकते ही नहीं है 4 यहां क्या बची A यहां क्या बची BQ नीचे आए यहां बची 6 C square D6 आप पता है कि उपर नीचे कोई B same है यहां A B यहां आसके दिये तो उपड रहाती ही जबत नहीं है अब काली नमबर बची नमबर को भी कार देते है 2 2 बची 4 2 3 बची 6 नमबर को आपस पे कार सकते है नमबर को पावर से नहीं कार सकते है तो आशार आपिर ना आपको जो final आपको है 2 upon 3 A B Q C square D6 इस तरफ आपको इस बात समझे तो इसी तरह को पुवर्ट साइट 6 के आप रहे में इस पूशन करें शुपज़े